रिसेंटली देखेंगे न्यूज़ में ये बहुत ज़्यादा आपने सुना होगा कि इंडिया और यूएस का कुछ ट्रेड डील हुआ है, कुछ सेटलमेंट हुआ है। तो ये क्या था सेटलमेंट? फार्मर्स बॉडीज देखेंगे इसको लेके बहुत ज़्यादा चिंतित क्यों है, वो क्यों बोल रहे कि हम सुप्रीम कोर्ट की ओर अप्रोच करेंगे, आपको सब कुछ मैं डिटेल में बताता हूँ। सबसे पहले बता दूं, इंडिया और USA का देखेंगे बहुत लॉन्ग टाइम से डिस्प्यूट चल रहा है डब्ल्यूटीओ में। डब्ल्यूटीओ क्या है? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। तो बोलेंगे कैसा डिस्प्यूट है, तो देखिए USA का हमेशा से कहना है कि इंडिया जो है अपने local players, local farmers, local जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड फार्मर्स हैं या फिर एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो बिजनेस करते हैं उनको प्रॉफिट देता है। इसलिए जो बाहर की कंपनीज है, बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं जो मीट प्रोड्यूस करती है, poultry से रिलेटेड जो भी जुड़े हुए हैं, वो लोग इंडिया में जब कुछ इंपोर्ट करने की कोशिश करते हैं, इंडिया में जब कुछ भेजने की कोशिश करते हैं, तो इंडियन गवर्नमेंट उस पर बहुत ज़्यादा टैरिफ लगाती है। जब बहुत ज़्यादा टैरिफ लगाती है तो उनका कॉस्ट बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है। तो लोग क्या करते हैं, इंडियन पीपल क्या करते हैं, यहाँ के लोकल जो प्रोड्यूसर है, लोकल फार्मर्स है, या जो लोकल गुड्स है उसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस करते हैं। लेकिन देखेंगे जी ट्वेंटी डेलीगेशन जब बाइडेन इंडिया में आए थे तो अलग से उनकी मीटिंग हुई थी जी ट्वेंटी मीटिंग के अलावा, तो उसमें कुछ प्रोडक्ट्स वैसे थे जिस पे इंडिया ने बोला कि ठीक है हम टैरिफ इस पे हटा देंगे, हम इस पे टैरिफ नहीं लगाएंगे, आप चाहें तो अपना जो गुड्स है वो हमारे मार्केट में सेंड कर सकते हैं। अब इसको लेके देखेंगे हमारे जो लोकल किसान हैं, हमारे जो लोकल यहाँ पे इससे रिलेटेड जो बिजनेस करते हैं वो बहुत ज़्यादा चिंतित हैं। उनका मानना है कि इससे क्या होगा कि जो फॉरेन कंपनियां हैं वो भा-, भारत पे बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाएगी, अपना सारा सामान जो वहाँ यूज नहीं होता है वो यहाँ पे डंप करेगी और हमारे किसानों को देखेंगे बहुत ज़्यादा इससे कंपटीशन मिलेगा। तो बेसिक आपको समझ में आ गया। अब किस किस चीज़ों पे ये टैरिफ कम हुआ, क्या-क्या चिंताएं व्यक्त की जा रही है फार्मर बॉडीज़ की तरफ से, इन सब के बारे में बात करते हैं। आपको बता दें कुछ जो डिस्प्यूट था इंपोर्ट प्रोडक्ट्स में क्या-क्या था वो, जैसे एप्पल, आलमंड, चिकपी, लेंटिन, इन सब चीज़ों पे टैरिफ घटाया गया है। साथ में देखेंगे poultry प्रोडक्ट पे भी टैरिफ घटाया गया है। देखिए मेन जो कंसर्न poultry मार्केट इंडिया में देखेंगे, poultry मार्केट बहुत बड़ा है, लोग आए दिन चिकन खाते हैं, ऐसा इसमें कोई छुपा हुआ नहीं है। तो देखिए जो जब वहाँ पे यूएस में एक ऐसा बोला जाता है कि चिकन लेग्स और लीवर वहाँ के पीपल ज़्यादा कंज्यूम नहीं करते हैं, लेकिन इंडिया में देखेंगे लीवर और लेग्स का बहुत ज़्यादा डिमांड रहता है। तो फार्मर बॉडीज़ का कहना है कि यूएस क्या करेगी, लगातार ये जो मीट का प्रोडक्ट है वो इंडियन मार्केट में डंप करेगी। इससे क्या होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग खरीदेंगे और जो हमारा poultry फार्म जो ऑलरेडी हमारे पास अवेलेबल है मार्केट कंजम्पशन के लिए बहुत ज़्यादा एक्सेस अमाउंट में है, तो उनका वैल्यू कम होगा, लोग कम खरीदेंगे तो इनको बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। साथ में उनका ये भी बोलना है कि USA में एक प्रैक्टिस है, जो poultry, अगर poultry फार्म में जाएंगे तो यहाँ पे देखेंगे उन लोग को दाना खिलाया जाता है बड़ा करने के लिए। तो यूएस में एक ऐसा प्रैक्टिस है कि उन लोग का जो दाना बनता है, उन लोग का चारा बनता है poultry का, वो बोला जाता है बीफ और पोर्क के मीट से बनता है। तो फिर इस पे ये आ जाता है कि क्या ये प्रैक्टिसेस जो USA में बहुत ज़्यादा प्रचलित है, वही फीड अगर चिकन खाता है, क्या वही चिकन हमारे भारत के लोग इसको कंज्यूम करेंगे, ये भी बोलना है। साथ में यहाँ बोले कि टन्स ऑफ चिकन और लेग या लीवर जो है वो इंपोर्ट होगा भारत में, इससे हम लोग को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। और बीफ और पोर्क का कंजम्पशन हमारे भारत देश के लिए देखेंगे अलग अलग रिलीजन के लिए बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव इशू बन जाता है। तो क्या भारत के लोग इसको एक्सेप्ट करेंगे? वहीं देखेंगे यूनाइटेड स्टेट्स के ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव हैं, उन्होंने बोला है कि यहाँ पे इंडिया ने एग्री किया है टैरिफ रिड्यू टैरिफ रिड्यूस करने का कुछ प्रोडक्ट्स पे। उस पे देखेंगे frozen turkey, frozen duck, blueberries, cranberries, ये सब है। इससे क्या होगा कि उनका कहना है कि जब टैरिफ कट होगा तो इससे हमारे जो इकोनॉमिक टाइज हैं और ज़्यादा स्ट्रांग होंगे, अपॉर्चुनिटीज़ और ज़्यादा बढ़ेगी और यूएस एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है वो इंडियन मार्केट में आएंगे और इंडिया को ज़्यादा से ज़्यादा इसको वो एक डाइवर्सिफिकेशन मिलेगा कि अलग अलग प्रोडक्ट इंडिया में आ रहे हैं USA से। वहीं पे देखेंगे साथ में जो चिकपी, लेंटिन और ये सब वॉलनट, आलमंड, एप्पल्स, ये सब पे जो रिड्यूस हुआ है, तो यहाँ पे किसान कुछ बॉडी का कहना है कि एप्पल पे आप इंपोर्ट ड्यूटी हटा दिए तो किसान जो कश्मीर के हैं उनके उनको आप पेट पे एक तरह का होना उस पर वो लात मारना हो गया कि अब वो लोग क्या करेंगे, वो लोग अपना मार्केट में कहाँ सेल करेंगे। तो अलग अलग जो भी प्रोडक्ट है पहले से इंडिया से आता था तो लोगों को बहुत ज़्यादा चिंता सता रही है कि ये ऐसा आपने क्यों किया। हालांकि देखेंगे इंडिया ब्लॉक ने भी जो लेटेस्ट अभी फॉर्म हुआ है उसने भी इस पर क्वेश्चन किया कि क्या ये सही डिसीजन था, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए तो देखेंगे डब्ल्यूटीओ में ये सेटलमेंट, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का ये जो सेटलमेंट था कि इंडिया बहुत ज़्यादा इंपोर्ट लगाता था USA का कुछ कुछ प्रोडक्ट पे, तो कुछ कुछ छूट दी गई है। तो आने वाले समय में देखेंगे ये सब प्रोडक्ट आपको इंडियन मार्केट में दिख जाएगा। अब इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा इंडियन मार्केट पे, क्या किसान कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, उनका प्रोडक्ट का डिमांड कम होगा या फिर उनका प्रोडक्ट का डिमांड बना रहता है, यूएस प्रोडक्ट का डिमांड कम होता है, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आया आ गया होगा क्यों फार्मर बॉडीज़ बोल रहे हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे इसके अगेंस्ट कि जो इंडियन गवर्नमेंट ने ये स्टेप लिया है वो यूएस के फार्मर्स को तो फ़ायदा पहुंचा रहा है पर हमारे देश के किसानों को नुकसान पहुंचाएगा। तो आपका इस पर क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए। जय हिंद।